नरसिंहपुर जिले के नर्मदा तटों पर मकर संक्रांति पर स्नान करने वाले श्रद्धालुओं की काफी भीड़ रही। पर्व काल में डुबकी लगाने के लिए लोगों के आने का सिलसिला जारी रहा। वहीं सीहोर चौकी के लिंगा घाट में नहाने के दौरान 22 ग्राम डोभी निवासी रामेश्वरम शर्मा का पुत्र शुभम डूब गया। तैराकों की टीम तलाश कर रही है। जिले के प्रमुख तीर्थ क्षेत्र बरमान में सर्वाधिक भीड़ है। यहाँ संक्रांति मेला भी लगा है। रविवार को सुबह से दोपहर बाद तक संक्रांति स्नान का महत्व होने से बरमान में दो दिन पूर्व से ही लोगों के आने का क्रम शुरू हो गया था, जिससे बरमान के रेत घाट, मेला स्थल, सीढ़ी घाट, सतधारा के नए एवं पुराने पुल के आसपास घाटों पर बड़ी संख्या में श्रद्धालु पहुंच रहे। घाटों के आसपास पार्किंग स्थलों पर वाहनों की खासी भीड़ है। नर्मदा स्नान के बाद जहां लोग घाटों पर बने कथा पंडालों में स्वजनों सहित कथा अनुष्ठान करा रहे हैं, तो वहीं लोग भारता गक्कड़ बनाने में लगे रहे। बरमान में नर्मदा तट पर जाने वाले मुख्य मार्ग से बड़े वाहनों की आवाजाही रोक दी। सतधारा के पुराने पुल से भी बड़े वाहनों को नहीं जाने दिया जा रहा है, जिससे मार्ग पर यातायात जाम न रहे। राष्ट्रीय राजमार्ग क्रमांक 44 नरसिंहपुर सागर पर भी बरमान को जोड़ने वाले दोनों तिराहों के आसपास पुलिस बल तैनात किया गया है। नर्मदा के महादेव पिपरिया, चिनकी संकाल, झांसी घाट, ककरा, छतरपुर आदि घाटों पर भी बड़ी संख्या में श्रद्धालु स्नान करने पहुंचे। जिला मुख्यालय से लगे झिरना क्षेत्र में भी संक्रांति पर मेला लगा। नेटवर्क ठप होने से नहीं हो रहा है संपर्क। बरमान में लोगों की अधिक भीड़ से मोबाइल नेटवर्क बिगड़ गया है। लोग एक दूसरे से फोन के जरिए न तो संपर्क कर पा रहे हैं और न ही इंटरनेट सेवा ठीक से चल रहा है। नागरिकों का कहना है कि जियो के उपभोक्ताओं को सुबह से नेटवर्क की समस्या से परेशानी बनी है। जो उपभोक्ता दूसरी संचार कंपनियों से जुड़े हैं, उनका भी कॉल ड्रॉप होने की समस्या बनी हुई है। हर पर्व दिवस पर इस तरह की समस्या रहती है। बरमान के दोनों घाटों पर बने मंदिरों और धर्मशालाओं में लोगों की भीड़ है। लोग मंदिरों में दर्शन कर पूजन कर रहे हैं। नर्मदा परिक्रमा वासियों को लड्डू, खिचड़ी, आटा आदि सामग्री दान कर रहे हैं। स्नान पूजन के बाद लोग नौका विहार कर रहे हैं। मेले में अच्छी भीड़ होने से व्यापारी भी खुश नजर आ रहे हैं। वहीं मेला स्थल पर बने पुलिस थाना से घोषणा कर लोगों को जेब कतरों से सावधान रहने को कह रहे हैं।